Trading room with Sumer, कैसे हैं आप सब? होप डूइंग वेल, सब अच्छे होंगे। आप सबका क्या प्रॉफिट चल रहा है, क्या लॉस कम हुए हैं नहीं हुए हैं, वीडियो से कैसे क्या चल रहा है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करो ताकि आपके भाई को पता चलता रहे कि वीडियो यूज़फुल है या नहीं है आप सबके लिए, हमें क्या ऐड ऑन करना है वो पता चलेगा। ठीक है, चलो चलते हैं हम और एनालाइज करते हैं। वीकली एनालाइज है, वीक ख़त्म हो चुका है, next week fresh week open हो रहा है, तो पूरे वीक का सिनेरियो देखेंगे हम कि क्या रहने वाला है। निफ्टी, banknifty, finnifty तीनों का एनालाइज करेंगे हम। चलते इसे स्टार्ट करते हैं हम कि क्या सिनेरियो रहने वाला है। हम हमेशा लॉन्ग टाइम फ्रेम से शॉर्ट टाइम फ्रेम में जाएंगे, लॉन्ग टाइम फ्रेम से हम व्यू देखेंगे, देन शॉर्ट टाइम फ्रेम से हम ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे। अगर हम देखते हैं तो वन वीक के चार्ट पे चलते हैं। वन वीक पे अगर हम ये देख रहे हैं तो ये ट्रेंड लाइन है ना, ये support का काम कर रही है traders, ये देखो। ठीक है, मार्केट ऐसा भी हो सकता है कि ये यहाँ पे खुले यहाँ पे जाए, ऐसा भी हो सकता है, या ऐसा भी हो सकता है यहाँ पे आए, यहाँ से टकरा के फिर देन ऊपर जाए। ये वाला सिनेरियो हमें देखने को मिल सकता है। ये वाला हमारा सैंतालीस हज़ार वाला हमारा एक resistance का काम करेगा ये। ठीक है, चलो ये टाइम फ्रेम का है छोटा सा, चलो एनालाइज करते हैं हम। ये एक हमारा डबल बॉटम देख सकते हो आपके, ये वाली जो लाइन है ना तैंतालीस हज़ार नौ सौ, ये एक अच्छा support का काम कर सकती है अगर मार्केट इधर कहीं पे ओपन होने के बाद यहीं कहीं पे सिनेरियो रहती है। अगर आप ये वाली देखोगे ना traders, इकतालीस हज़ार वाली, इकतालीस हज़ार आठ सौ, ये देखो यहाँ पे कितनी बार इसने करा है, एक बार रिटैक्स करा, दो तीन चार पाँच, और यहाँ से इसको ब्रेक करा तो अच्छा मूव दिया है, समझ रहे हो आप। अब ये वहीं पे ही दोबारा आया था, यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, इसका support का काम करा है, यहाँ पे ये कर रहा है। अगर इस लाइन को ब्रेक कर देती है, चवालीस हज़ार को ब्रेक कर देती है, तो एक अच्छा हमें मूव कैप्चर करने को मिल सकता है इन फ्यूचर। बट जो अभी हमारे जो ट्रेंड लाइन है वो यही है, ठीक है। और अगर इससे ऊपर का देखेंगे तो ये एक support का काम कर सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आगे कितनी बार मार्केट ने रुका है। तीन सौ अस्सी का जो लेवल है ना, अगर इसको ब्रेक करती है तो हम एग्रेसिव बाय के साइड पोजीशन बना लेंगे। चलो छोटे टाइम फ्रेम में चलते हैं।
अगर हम traders यहाँ पे देखेंगे ना कि वन डे के टाइम फ्रेम में हम देखेंगे, ये देखो आप यहाँ पे क्या करा है, यहाँ पे इसने support लिया है, देन मार्केट ऊपर गई है, यहाँ पे resistance लिया है, यहाँ पे मार्केट थोड़े से रुकी है, इसको ब्रेक करा देन ऊपर आई है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि मार्केट यहाँ कहीं पे कल ओपन और यहाँ तक जाएगा, पैंतालीस हज़ार तीन सौ पिचासी तक मार्केट जाने के चांसेस। अगर इस, इस लाइन को ब्रेक कर देता है देन हम कॉल साइड के साथ पोजीशन बना लेंगे और एक हम सोचेंगे कि अब ट्रेंड चेंज हो चुका है और trend is friend your traders, समझ रहे हो आप। तो एक दिन के टाइम फ्रेम में हमारा अच्छे लेवल मिल चुका है। अगर मार्केट यहीं कहीं पे ओपन होता है, ठीक है, ये देखो ये जो ये लेवल है ना, रीटेस्ट करा इसने, ये देखो ये वाला यहाँ पे, अगर देखो इसने यहाँ पे ब्रेक करा इसको तो ये अच्छा मूवमेंट कैप्चर करने को मिला। ये हमें मिल रहा है पैंतालीस हज़ार पाँच सौ का जो लेवल है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अगर इसने इसको ब्रेक करा तो हम कॉल साइड के साथ पोजीशन बना लेंगे। चलो अब हम चलते हैं शॉर्ट टाइम फ्रेम में और थोड़ा डिटेल एनालाइज करते हैं कि क्या सिनेरियो रह सकता है और कैसे कैसे हम ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे। अगर हम देखेंगे तो जो ये वाला लेवल है ना traders, ये देखो चवालीस हज़ार बीस, तो फ्लैट लेके चलो, कोई नहीं, चवालीस हज़ार लेके चलोगे आप तो भी उसके अंदर क्या आएगा, चवालीस हज़ार चार सौ का जो लेवल है, चवालीस हज़ार चार सौ का। अगर यहाँ पे कितनी बार मार्केट आया है, ठीक है, ये एक दो तीन, ये वन आवर से टाइम फ्रेम है, तो, तो आप ये देखो, और यहीं पे मार्केट साइडवेज रहा है पूरा, ठीक, अग्रेसिव सेल नहीं कर सकते। ये एक हमारा अच्छा support जोन है, ये हमारा support जोन है। अगर मार्केट यहाँ पे आएगा, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम बिताएगा, देन इसको ब्रेक करता है, तो फिर ये हम यहाँ तक का स्कैल्पिंग कर सकते हैं। ये जो इस एरिया के अंदर हम स्कैल्पिंग कर सकते हैं, अच्छा एरिया, ये भी 200 पॉइंट का पूरा पॉइंट दे रहा है हमें, 200 पॉइंट है, ये देखो, ये देखो ना, 200 पॉइंट पूरे हमें इसके अंदर कैप्चर करने को मिल जाएंगे। तो स्कैल्पिंग अच्छा बन सकता है अगर डाउन ट्रेंड में आता है, बट ये एक support का काम करेगा। यहाँ पे मार्केट रुकेगी, देन इसके ऊपर आएगी, तो ये अच्छा भला यहाँ तक का हमें टारगेट दे देगा, ठीक है। ये वीकली की बात चल रही है कि वीक में इतना ज़्यादा मार्केट जा सकता है। चलो अब हम चलते हैं 45 मिनट के टाइम फ्रेम पे और देखते हैं कि क्या सिनेरियो रहने वाला। अगर हम पीछे जाके देखेंगे ना traders, देखो जो ये लेवल है, ये हमेशा से इसका लेवल है ये, ठीक है। ये देखो अब यहाँ पे इसका बिल्कुल शार्प शार्प देखोगे ना, यहाँ पे एकदम इसने क्लोज करा है। जो अभी लास्ट मार्केट क्लोज हुई है वो यहीं पे क्लोज हुई है, ठीक है, चवालीस हज़ार आठ सौ पंद्रह पे। अगर यहीं कहीं पे मार्केट ओपन होती है।
ठीक है। तो हम एग्रेसिव बाय नहीं होंगे क्योंकि ये हमारा सपोर्ट का लेवल है। अगर थोड़ा देर पंद्रह मिनट का फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स के फाइव फाइव मिनट्स की थ्री कैंडल अगर यहाँ पे बनाती है, देन इसको ऊपर की साइड ब्रेक करती है, यहाँ से यहाँ पे फाइव फिफ्टीन मिनट्स का कैंडल बनाया, देन इसको वो ऊपर कर जाती है और ये जो इसका है resistance लेवल है, ठीक है। अगर इसको ब्रेक करेगा तो हमको एक अच्छी पोजीशन, अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। मैं आपको लेवल्स लिखवा दूंगा कि क्या-क्या लेवल्स होने वाले हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं कि क्या सिनेरियो रह सकता है। तो पंद्रह मिनट के में अगर मैं पीछे जाके भी देखूंगा ना traders, ये देखो, अगर मैं पीछे जा ये देखो जो ये वाला लेवल है ना, ये एक अच्छा सपोर्ट का काम कर रहा है। मार्केट ने अच्छी रैली दी थी, यहाँ से अप साइड की दी थी। ये देखो यहाँ पे ट्रेंड जो है कितना था, forty four thousand seven seventy five का। यहाँ से पुल बैक लेके डाउन ट्रेंड आया, देन इसको रिटेस्ट करने के लिए दोबारा आया। अभी भी मार्केट यहीं पे ही है, अगर मार्केट यहीं पे यहीं पे ही है, ठीक है। और मैं आपको अब बताता हूँ कि हमको मंडे को करना क्या है। अगर मार्केट यहीं कहीं पे ओपन होती है, फ्लैट ओपन होती है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे। अगर फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स की कैंडल बनती है और वो इसको ब्रेक कर देती है, देन हम यहाँ तक का फर्स्ट कॉल, हमारी फर्स्ट पोजीशन ये होगी पाँच सौ की, ठीक है, जो कि हमें इजीली प्रोवाइड कर देगा। स्कैल्पिंग करना, ये वाला फर्स्ट लेवल रखना, ठीक है, चवालीस हज़ार छः सौ का। देन इसको और ट्रेल करता रहना, अपने जो स्टॉप लॉस है ना उसको है ना ट्रेल करता रहना, ठीक है। फर्स्ट पोजीशन ये हो गई है। सेकंड, अगर इन फ्यूचर अगर हम करते हैं कि भाई मार्केट अगर हम सोच रहे गैप अप ओपन होता है, यहाँ पे गैप अप ओपन होती है, यहाँ पे मार्केट ओपन होती है, ठीक है, पैंतालीस हज़ार जो लेवल है इसका अगर यहाँ पे ओपन होती है तो वो थोड़ा सा हम वेट करेंगे। इसके टाइम जो हमारा पैंतालीस हज़ार सौ का जो लेवल है, ठीक है, उसको अगर time, time frame fifteen time frame पे अगर ब्रेक करता है तो हमारे को ये वाला टारगेट इजीली मिल जाएगा, ठीक है, पैंतालीस हज़ार तीन सौ, मतलब यहाँ से आप लगा लो दो सौ पॉइंट का मूव आराम से आप कैप्चर कर सकते हो। अब हम चलते हैं कि in case market gap down यहाँ कहीं पे ओपन होता है या फिर यहीं कहीं पे ओपन होता है, तो ये इसका बिल्कुल सपोर्ट जोन है, ठीक है। मार्केट यहाँ आएगा, नीचे ओपन होएगा, यहाँ पे थोड़ा टाइम बिताएगा, देन वो ऊपर जाएगा। अगर ऊपर जाता है तो ये वाला फर्स्ट टारगेट है। अगर मार्केट यहाँ पे टाइम बिताता है और इसको ब्रेक करता है तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होएगा। डिपेंड करेगा कि मार्केट का सिनेरियो क्या रहने वाला है, ठीक है। फास्ट फाइव मिनट में जाके हम ट्रेड को एग्जीक्यूट कर लेंगे।
ये जो आपके लेवल है, आप इन लेवल को लिख लो, नोट डाउन कर लो, ठीक है। अगर मार्केट यहीं कहीं पे ओपन होता है या क्लोज होता है, ठीक है। अब हम चलते हैं निफ्टी पे कि निफ्टी का क्या सिनेरियो रहने वाला है। निफ्टी का फ्रेश एनालाइज करते हैं traders आपके लिए, वही लॉन्ग टर्म से शॉर्ट टर्म में जाएंगे, पूरा हम देखेंगे कि क्या सिनेरियो रहा है इसका। इसके अंदर देखेंगे ना traders, वही है, देखो ट्रेंड अभी अप साइड का मूव चल रहा है। अगर हम वीकली का देख रहे हो हम, ठीक है, ये देखो ये वाला लेवल है और एक हम इसका सपोर्ट जोन ड्रॉ करें, ठीक है, तो मार्केट कुछ इस तरीके पे आ रखी है। ये इसका सपोर्ट लेवल है, ये देखो, ये अगर यहाँ पे कहीं पे मेरे हिसाब से अभी क्या करेगा मार्केट, यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाएगा, ठीक है, और वो इधर ही सस्टेन कर जाएगा, इधर रहने वाली है पूरी वीक में मार्केट, ठीक है। बट अगर इन केस अगर इसको ब्रेक करता है तो एक हमें अच्छी मूवमेंट कैप्चर कर सकते हैं, बट इसके लिए हमें टाइम देना पड़ेगा मार्केट को, हम एग्रेसिव बाय नहीं होंगे। बट जो ये वाला जो सिनेरियो है ना, ये इसका सपोर्ट जोन है, resistance जोन है, ये वाला इसका सपोर्ट, इसका resistance जोन है। ये पहले मेरे अकॉर्डिंग मतलब कि जो हम कर रहे हैं इसका थोड़ा सा साइडवेज रहने के बाद ये यहाँ पे आना चाहिए। देन अगर हम जाएगा तो हम सोच सकते हैं कि भाई ठीक है मार्केट का ट्रेंड चेंज हुआ। अगर इसको डायरेक्ट तोड़ता है, डायरेक्ट यहीं कहीं पे बन जाता है, तो हम एग्रेसिव नहीं बाय करेंगे, ठीक है, एग्रेसिव बाय नहीं करेंगे, हमें थोड़ा सा टाइम लेना पड़ेगा, देन उसके बाद हम उस चीज़ को कर सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे और देखते हैं क्या रहने वाला है मार्केट का सिनेरियो। वन डे के टाइम फ्रेम पे देखेंगे traders, ये है ना, अगर आप देखोगे तो ग्रीन कैंडल बना रहा है लगातार, इसने ग्रीन कैंडल बनाई है, ये देखो ये क्या लगातार यहाँ से ये ग्रीन कैंडल बना रहा है, एक दो तीन चार, ठीक है। अगर यहाँ पे भी ग्रीन कैंडल बनती है वन डे के में, ठीक है, तो और ये इसका सपोर्ट जोन भी है, ये देखो ये इसका सपोर्ट जोन है, ये वाला, ठीक है, और ये इसका resistance लेवल है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि मार्केट यहीं कहीं पे होने के बाद मार्केट नीचे आए। ये देखो, अगर ये देखोगे ना, ये देखो इसको एक बार चेक करा, दो बार टेस्ट करा, तीसरी बार यहाँ पर टेस्ट करेगा, देन इसके बाद नीचे आएगी। और ये इसका जो सपोर्ट लेवल है 19,800 का, यहाँ पर आएगा, देन मार्केट ऊपर जाना चालू करेगी। ये एक मार्केट का रूल है कि इस तरीके से फॉलो करना चाहिए। अगर वो डायरेक्ट इसको तोड़ देती है तो हम एग्रेसिव नहीं होंगे, ठीक है, वन डे के टाइम फ्रेम पे अच्छा पैटर्न देखने को मिल रहा है हमें। और अगर मैं इसको देखूँ, ये देखो, ये जो इसका लेवल है ना, ये क्रूशियल लेवल है। और इसको ये देखो, ये कितनी बार मार्केट ने इस लेवल को टेस्ट करा, 19,521। जो ये 19,500 की देखो, ये फर्स्ट लेवल है, यहाँ पे करा है इसने, सेकंड इसने, थर्ड इसने, इसने ब्रेक करा तो अच्छी मूवमेंट मिली है हमें, ठीक है। यहाँ से इसने ब्रेक करा है तो इसका जो लेवल है ना, इसके हाफ लेवल पे गया है। यहाँ पे आया दोबारा, यहाँ पे अब देखो इसने मूवमेंट करी है, यहाँ तक गया है, तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है थोड़ा मार्केट डाउन ट्रेंड आएगा, यहाँ पे इससे सस्टेन करेगा, देन ऊपर जाएगा। ये इसके लेवल्स हैं traders. अब हम चलते हैं शॉर्ट टाइम फ्रेम में और देखते हैं क्या सिनेरियो रहने वाला है। वन आवर के में टाइम फ्रेम में चलते हैं और देखते हैं कि क्या रहना। अब आप देखोगे ना traders, अगर गैप अप ओपन हुआ मार्केट, यहाँ पे पूरा दिन रहा है, गैप अप ओपन हुआ है पूरा दिन साइडवेज रहा है, एक कैंडल की मूवमेंट आ जाती है, देन पूरा दिन मार्केट साइडवेज रहता है। ये देखो यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ है साइडवेज रहा है, गैप अप ओपन हुआ है साइडवेज रहा है, ये एक अच्छी सी उसने रैली दी, गैप अप ओपन हुआ है ये अच्छी रैली दी है, गैप अप ओपन हुआ है देन इसने थोड़े से रैली दी है। तो अगर हम देखेंगे तो वन आवर का टाइम फ्रेम पे भी अच्छा पैटर्न देखने को मिल रहा है हमें, जो ये वाला है, ये इसका सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। चलते हैं 45 मिनट्स में और देखते हैं क्या हो सकता है। अगर आप पीछे जाके देखोगे ना traders, ये देखो हम पीछे जाते हैं, ये देखो यहीं पे इसने कितनी बार टाइम स्पेंड करा, यहीं कहीं पे टाइम स्पेंड कर रहा है traders, ठीक है। और पीछे जाओ, और पीछे जाओ, और पीछे जाओ, कुछ भी नहीं मिल रहा है, समझ रहे हो आप, क्योंकि अभी हायर हाई ट्रेंड चल रहा है, हम मार्केट थोड़ा ऊपर चल रहा है अभी। इसको हम अगेन उसके ऊपर सेट करते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, फाइव मिनट में ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। जो इसका ये लेवल है ना ये, और हम अगर पीछे जाके देखते हैं, पीछे जाके देखते हैं तो कौन सा लेवल इसके लिए बेस्ट होगा। पीछे का कुछ है ही नहीं अभी, बिल्कुल हायर हाई चल रही है मार्केट, ठीक है। ये देखो जो ये वाला लेवल है वो मैंने आपको ड्रॉ करके दे ही दिया है।
ये देखो, हम्म, अगर मार्केट का सिनेरियो देखो, अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है, यहीं कहीं पे ओपन होती है, तो थोड़ा सा हम मूवमेंट करेंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एस फिफ्टी, फिफ्टी मिनट्स का हम मूविंग एवरेज लगाएंगे। अगर उस मूविंग एवरेज के यहाँ पे स्लॉट आ रहा है, यहाँ पे अगर ग्रीन कैंडल बन रही है, ठीक है, तो हम इसका लो, लो का स्टॉप लॉस रखेंगे और हम ऊपर के साइड ट्रेड ले लेंगे। अगर मूविंग एवरेज हमारी डाउन ट्रेंड जा रही है, यहीं कहीं पे बन रही है, कोई कैंडल बनती है फिफ्टीन मिनट्स की, देन हम डाउन ट्रेंड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। बट हमें देखना पड़ेगा कि क्या सिनेरियो रहने वाला है। मैं आपको बताता हूँ। मार्केट कहीं गैप अप ओपन होता है, पाँच मिनट के कैंडल का वेट करेंगे, तीन कैंडल बननी चाहिए एटलीस्ट। उसके बाद उसका हाई और लो को हम देखेंगे कि कितना क्या हो रहा है। अगर उसको हाई को ब्रेक करेगा तो हम देखेंगे कि ये वाला इसका resistance लेवल है, ठीक है। हम एग्रेसिव बाय नहीं करेंगे traders, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, हम एग्रेसिव बाय नहीं करेंगे। हमें एग्रेसिव मार्केट अभी है ना पूरा पूरा support और resistance लेवल है ना उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, ठीक है। ऊपर से क्या कर रहे हैं, यहाँ पे बायर बैठे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे सेलर बैठे हुए हैं। मार्केट को बायर ऊपर लेके जाते हैं, सेलर उसको नीचे ले जाते हैं, बायर ऊपर लेके जाते हैं। ये जो इसमें क्या होता है, एसएल हंटिंग हो गई आपकी, यहाँ पे एसएल हंटिंग होगी, समझ रहे हो। तो आप अपना सारा कैपिटल लॉस कर लोगे। तो प्लीज़ ऐसा मत करना, और ना ही मैं चाहता हूँ कि ऐसा हो हमारे किसी भी भाई का, ठीक है। आप क्या करना, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो मैंने आपको बता दिया क्या सिनेरियो रहने वाला। अगर बिल्कुल फ्लैट ओपन होता है, यहीं कहीं पे फ्लैट ओपन होता है, तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा फाइव मिनट के तीन कैंडल का वेट करेंगे अगेन, और इसको यहाँ पे रीटेस्ट करने देंगे। अगर इसको ब्रेक करता है तो हमें फर्स्ट पोजीशन अच्छा सा इजीली डाउन ट्रेंड में हम चले जाएंगे और हमें अच्छा कैप्चर करने को मिल जाएगा, प्रॉफिट अच्छा होगा। बट अगर गैप डाउन ओपन होता है यहीं कहीं पे, support लेवल है, ठीक है, वो यहाँ पे आएगा, हम, हम, हम सेल के साइड नहीं जा सकते, वो यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा, देन वो ऊपर आएगा, ठीक है। और मार्केट ऐसा भी हो सकता है कि इस जो ये सिनेरियो है ये वाला, अगर गैप डाउन ओपन होता है तो इस सिनेरियो के अंदर ही मार्केट रह जाए, समझ रहे हो। तो इसमें क्या होगा, थीटा डी के होएगा, टाइम डी के होगा, बहुत कुछ होएगा, इसके अंदर हम प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे, हमारा एसएल हंटिंग होगी, वो आप समझ सकते हो traders. तो ये ही है हमारा, ठीक है, ये सिनेरियो रहने वाला है। इसको आप स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, जो देखना कर लो, और मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।